नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने channel health and medicine Hindi में। डायबिटीज़ के Chapters 11 में आज हम बात करेंगे डायबिटीज़ में क्या नहीं खाना चाहिए, यानी कि वह कौन-कौन से फूड्स हैं जिसे हमें कंप्लीटली अवॉइड करना है। देखिए, यह जो वीडियो है वह प्री डायबिटिक या फिर डायबिटिक लोगों के लिए तो इम्पोर्टेंट है ही, साथ ही साथ जो लोग नॉर्मल इंडिविजुअल है उनके लिए भी यह वीडियो फायदेमंद साबित होगा, तो प्लीज़ स्किप मत करिएगा। आज मैं आपको 4 कैटेगरीज के फूड्स के बारे में बताऊंगा जो हमें in case of diabetes, in case of pre diabetes, अगर आप नॉर्मल इंडिविजुअल है तब भी हो सके तो अवॉइड करने हैं। सभी को पता है कि डायबिटीज़ क्यों होती है। मेनली दो रीज़न हमारे सामने आते हैं, एक तो अनहेल्दी डाइट, दूसरा फिजिकल इनएक्टिव। अगर कोई व्यक्ति अनहेल्दी डाइट लेता है, यानी कि ज़्यादा शुगर वाला खाना, ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट वाला खाना, जंक फूड, ट्रांसफैट वाला खाना, कोलेस्ट्रॉल वाला खाना, साथ ही साथ वह व्यक्ति फिजिकली इनएक्टिव भी है, तब आज नहीं तो कल उस व्यक्ति को डायबिटीज़ होगी ही। अब यहाँ पर दो सिचुएशंस है, एक ये है कि जो लोग नॉर्मल इंडिविजुअल है कोई प्रॉब्लम नहीं है, दूसरी सिचुएशन जिन लोगों को प्री डायबिटीज़ है या फिर डायबिटीज़ है, या दोनों सिचुएशंस में अगर हम हमारे डाइट पर कंट्रोल करते हैं, हम कंट्रोल करते हैं हमें क्या नहीं खाना चाहिए उस पर, तो जो लोग नॉर्मल है उन्हें इन फ्यूचर डायबिटीज़ होने का खतरा बहुत ही कम हो जाता है। जो लोग प्री डायबिटिक है या फिर डायबिटिक है तो शायद उनकी डायबिटीज़ रिवर्स भी हो जाए। तो हमारा कंट्रोल होना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए उसके ऊपर। सबसे पहली चीज़ है शुगर। देखिए, यहाँ पर मैं नेचुरल शुगर की बात नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पर बात हो रही है रिफाइंड शुगर की। ऐसा खाना जिसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में रिफाइंड शुगर का उपयोग होता है, अगर हम लगातार ऐसा खाना खाएंगे तो इन फ्यूचर हमें डायबिटीज़ होगी ही। देखिए, रिफाइंड शुगर न केवल डायबिटीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल है, लेकिन दूसरे और भी कई सारे ऐसे रोग है, ऐसी हेल्थ कंडीशंस है जो अगर हम रिफाइंड शुगर वाला खाना ज़्यादा खाते हैं तो यह हेल्थ कंडीशंस हमें हो सकती है। इसलिए हो सके उतना कम रिफाइंड शुगर वाला खाना हमें खाना चाहिए। नंबर 2 है प्रोसेस फूड। ऐसा आहार जिसे प्रोसेस किया जाता है, खास करके मैदे से बनी हुई चीज़ें, अगर ऐसा आहार हम ज़्यादा मात्रा में खाएंगे तो हमारे शरीर में bad cholesterol का प्रमाण बढ़ने लगेगा और आज नहीं तो कल डायबिटीज़ को न्योता देगा। तो हो सके तो यह जो प्रोसेस फूड है उसे कम खाना है, अगर हो सके तो उसे कंप्लीटली निगलेक्ट भी करना है, अवॉइड भी करना है। यह जो खाना होता है उसमें बहुत ही ज़्यादा मात्रा में शुगर और सॉल्ट का उपयोग होता है, तो न केवल डायबिटीज़ लेकिन दूसरे हेल्थ कंडीशन भी हो सकते हैं। तो हो सके तो यह जो खाना है, प्रोसेस फूड है, उसे कंप्लीटली अवॉइड करना है। नंबर 3 है ट्रांस फैट और कोलेस्ट्रॉल वाला खाना।
Trans fat और कोलेस्ट्रॉल वाले आहार से जितना दूर रहे उतना ही हमारे लिए अच्छा है। अगर कुछ आहार की बात करें तो पीनट बटर, फिर ब्रेड स्प्रेड आता है, cheese spread, jam, jellies, muffins, frozen dessert, frozen foods इत्यादि में बहुत ही ज़्यादा मात्रा में ट्रांस फैट्स होते हैं। देखिए, जब भी आप कोई फूड पैकेट खरीदते हो तब उसमें न्यूट्रिशनल इंफॉर्मेशन का एक कॉलम होता है जो कंपलसरी जो मैन्युफैक्चरर है उसे देनी ही पड़ती है। उसमें आपको देख लेना है कि ऐसा ही खाना आपको पसंद करना है जिसमें कोलेस्ट्रॉल और ट्रांसफैट ना हो। तो जितना ज़्यादा हम ट्रांसफैट और कोलेस्ट्रॉल वाला खाना खाएंगे उतना ही हमारे शरीर के लिए अच्छा नहीं है। देखिए, जो ट्रांसफैट और कोलेस्ट्रॉल है वो डायरेक्टली ब्लड ग्लूकोज लेवल पर इफेक्ट नहीं करता है, लेकिन जैसे जैसे हमारे शरीर में ट्रांसफैट और कोलेस्ट्रॉल बढ़ता जाता है, bad cholesterol बढ़ता जाता है, हमारे शरीर में इन्फ्लामेशन की जो प्रोसेस है वह बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से चलने लगती है, हमारे शरीर में सूजन हो जाती है और साथ ही साथ पेनक्रियाज में से जो अच्छी मात्रा में, जो पर्याप्त मात्रा में इंसुलिन रिलीज होना चाहिए वह नहीं होगा और इंसुलिन रेजिस्टेंस हो जाएगा। जो हमारे सेल्स हैं, हमारी जो टिश्यूज़ है वह इंसुलिन के प्रति इंसेंसिटिव हो जाएगी, जिससे होगा ये कि इंसुलिन का प्रॉपर यूटिलाइजेशन नहीं होगा और हमारे शरीर में जो शुगर का डिस्ट्रीब्यूशन ब्लड में से होना चाहिए वह प्रॉपरली नहीं होगा और हमारे शरीर में blood glucose level, blood sugar level बढ़ने लगेगा और उसके बाद डायबिटीज़ का खतरा रहेगा। नंबर चार है high carb foods, यानी कि ऐसा आहार जिसमें कार्बोहाइड्रेट्स की मात्रा बहुत ही ज़्यादा होती है। देखिए, इसमें कोई दो राय नहीं है कि हमारे शरीर में जो ऑर्गन्स है, जो सिस्टम है, उसे अच्छे से काम करने के लिए एनर्जी की ज़रूरत है। हमारे सेल्स को, हमारी टिश्यूज़ को एनर्जी की ज़रूरत है। यह एनर्जी हमें कार्बोहाइड्रेट वाले आहार में से ही मिलेगी, इसलिए कार्बोहाइड्रेट्स को स्किप करना तो बेवकूफ़ी होगी, लेकिन इसका मतलब यह भी नहीं है कि बिना सोचे समझे कार्बोहाइड्रेट्स का सेवन हम करें। यहाँ पर हमें एक चीज़ ध्यान में रखनी है, वो है कार्बोहाइड्रेट काउंटिंग। हमारे शरीर की कार्बोहाइड्रेट की नीड क्या है, हमें पूरे दिन में कितनी कैलोरी चाहिए वह हमें पता होना चाहिए, उस हिसाब से ही हमें खाना खाना है। और एक दूसरी बात यह है कि पोर्शन कंट्रोल, अगर हम पोर्शन कंट्रोल सीख जाए तो उससे अच्छी बात एक भी नहीं है। मतलब कि एक ही बार में बहुत ज़्यादा खाना नहीं खाना है। अगर आ, हम हमारे शरीर की नीड से ज़्यादा मात्रा में कार्बोहाइड्रेट्स का सेवन करेंगे तो हमारे शरीर में जो ब्लड ग्लूकोज लेवल है वह बढ़ेगा ही। देखिए, यहाँ पर एक लिस्ट मैं आपको बताने जा बताने जा रहा हूँ जिसमें मैंने लिस्ट किया है जो अनहेल्दी कार्ब्स है उसको। तो यह लिस्ट कुछ इस प्रकार है: potato chips, banana chips, candy, frozen dessert, French fries, white bread, white rice, barbecue sauce, process foods, junk foods, jelly, cheese crackers, fruit flavoured yogurts, white pasta, pancakes, refined cereals इत्यादि।
तो यह जो लिस्ट मैंने बताई है हाई कार्ब्स फूड की जो अनहेल्दी है उसका सेवन कम से कम करना है, हो सके तो उसे अवॉइड ही करना है। तो यह मेनली चार कैटेगरीज के फूड्स थे जिसे अवॉइड करना है उस व्यक्ति को जिसे प्री डायबिटीज या फिर डायबिटीज है, और जो लोग नॉर्मल इंडिविजुअल है उसे भी सोच समझ कर इसका सेवन करना है। यह सभी कैटेगरीज को कंबाइन करके भी मैंने एक लिस्ट बनाई है जो अभी मैं आपके सामने बोलूँगा, और यह जो लिस्ट है वो मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, तो वहाँ पर से भी आप देख सकते हो। तो यह लिस्ट कुछ इस प्रकार है: Sugary drinks, sweet and ice tea, peanut butter, cheese spread, creamers, frozen foods, crackers, muffins, fruit jams, sugar candy, maple syrup, sugar containing juice, potato chips, white bread, white rice, white pasta, fruit flavoured yogurts, ice cream, frozen desserts, refined caramels, flavoured coffee drinks, jelly, gummies, agave nectar, French fries, banana chips इत्यादि। देखिए लिस्ट और लंबी हो सकती थी, लेकिन जो मेन जो फूड है जो यह चार कैटेगरी को कंबाइन करके बनते हैं वह मैंने यहाँ पर आपको बता दिए हैं। तो हो सके तो इसे कम्प्लीटली अवॉइड करना है, और अगर कभी कभार खाते हैं तो इट्स ओके, नो प्रॉब्लम, लेकिन अगर इसकी आदत लग गई तो आज नहीं तो कल डायबिटीज़ का सामना आपको करना पड़ सकता है। और जो लोग डायबिटिक हैं या फिर प्री डायबिटिक उन्हें तो यह लिस्ट में जो भी फूड्स मैंने बताया उसे कम्प्लीटली अवॉइड ही करना है। तो फिलहाल अभी के लिए बस इतना ही। आगे चैप्टर 12 में हम बात करेंगे ग्लाइसेमिक इंडेक्स के बारे में, और ग्लाइसेमिक इंडेक्स की जो वैल्यू है उसके ऊपर से हम डिसाइड करेंगे कि कौन से जो लो जीआई वाले जो फूड्स है उसे हम डायबिटीज में खा सकते हैं। तो अभी के लिए बस इतना ही। आज का वीडियो ध्यान से देखने और सुनने के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।